सबसे पहले नंबर पे फाइनेंशियल गोल में हम मिस से पूछते हैं कि मिस, हम इमेजिन कर लेते हैं और आप ऊपर नीचे भी हो सैलरी तो मत बताएं, एक लाख रुपए आप कमा रहे हैं एक महीने में, ठीक है।
ऐसे।
आप कितने पैसे कमाना चाहती हैं एक महीने में जिसमें जो क्वालिटी ऑफ लाइफ आप चाह समझती हैं, ख्वाहिश करती हैं, डिजर्व करती हैं, वो आप अचीव कर सकें। इसके आगे वो अमाउंट लिख दीजिए।
इसके आगे
हाँ, अभी करंट सैलरी लिखें एक लाख पूरा आपका, नहीं नहीं आपकी लाइफ से सब चीज़ें, आपके पेरेंट्स को अगर आप सपोर्ट कर रही हैं वो भी, बच्चों को कर रही हैं वो भी, हस्बैंड को कर रही हैं वो भी, अपनी भी लाइफ, सब चीज़ें।
पूरे मतलब सिर्फ मेरी
एक लाख तो आपकी आ गई। अच्छा ये आ गया तीन लाख। पहले लिखें एक लाख एग्जिस्टिंग वन हंड्रेड के, यहाँ लिख दें कहीं पे भी, हाँ वन हंड्रेड के, वन हंड्रेड के आप अभी अर्न कर रही हैं और आपने सोचा कि तीन लाख आपने कमाने हैं। थोड़ी देर बाद ये तीन लाख आपके चेंज हो जाने, आपने कहना नहीं ये छः लाख, आठ लाख, दस लाख होने चाहिए। हम पहला गोल सेट करें अपनी अपनी लाइफ में फाइनेंशियल गोल, और क्लियरली खुली आंखों से तय करें कि मुझे एक महीने में कितने पैसे कमाने हैं जिसमें मैं अच्छी ज़िंदगी, क्वालिटी ऑफ लाइफ अच्छी इंजॉय कर सकूं। तो इन्होंने तीन लाख तय किया, मान लेते हैं। अब एक से तीन लाख कैसे आप जाएंगे? सैलरी तो बढ़ने से रही कि आपकी एकदम तीन लाख हो जाए। आपने ये जो टारगेट सेट किया फाइनेंशियल गोल का, इसके आगे टाइमलाइन लिखें, कितने महीनों में या कितने सालों में आप तीन लाख पे जाना चाहते हैं। वन पॉइंट फाइव ईयर्स, बहुत ज़्यादा टाइम है।
इतना ज़्यादा मतलब मेरे गोल्स भी नहीं है ना, मतलब मुझे लगता है हो जाएगा।
ठीक है, वन पॉइंट फाइव। अच्छा, इसके लिए क्या होगा, कंपनी रेज करेगी या आप एडिशनल इनकम भी होगी?
नहीं नहीं अम, मतलब कि नहीं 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 ऑनलाइन बैंकिंग मतलब ऑनलाइन नहीं होती चीज़ें कि जिस तरह अमेज़न।
कमेटी डालेंगे, हाँ, ऑनलाइन फ्रीलांसिंग अमेज़न से आप करेंगे तो वहाँ लिख दीजिए कि सैलरी डेढ़ साल में आपकी हो जाएगी डेढ़ लाख, और डेढ़ लाख आप अदर मीन से कमा रहे
हाँ, फ्रीलांस। नहीं, सैलरी तो इतनी जल्दी हमारी रिलीज होती नहीं है, तो ये बस वही होगा, मतलब फ्रीलांसिंग से ही हो जाएगा।
<laughs> फ्रीलांसिंग से हो गया, ठीक है। अच्छा, अब आप क्या कर सकते हैं कि अगर आप चाहें तो आप फ्रीलांसिंग के साथ लिखें, वहाँ थ्री थ्री हंड्रेड के के नीचे लिखें, वन वन पॉइंट फाइव इसके नीचे फिर एक लिखें फ्रीलांसिंग, या कहीं पे भी फ्रीलांसिंग।
यहाँ पर। ओके,
दूसरा ऑप्शन मैं आपको देता हूँ, आप कहते हैं मैं किताब लिखूंगी अपनी कंपनी के ऑर्गेनाइजेशनल कल्चर पे, और किताब पब्लिश होगी, मुझे रॉयल्टी मिलेगी हर महीने और मैं वहाँ से अर्निंग कर सकती हूँ। तीसरा आप कहेंगे कि मैं अपनी कंपनी में Training कराऊंगी और मैं अपनी कंपनी को कहूँगी कि पर training इंटरनल ट्रेनर के तौर पे मुझे पे किया जाए और मैं एक साल का प्लान दे रही हूँ, एक रफ आइडिया दे रहा हूँ, जो जो हो सकते हैं कर लें, जो नहीं हो सकते ना करें। आप बोलें कि ठीक है कंपनी में तो नहीं हो रहा, मैं यूट्यूब चैनल बनाऊंगी और मैं इस तरह की वीडियोस डालूंगी उस पर और मुझे एक साल के अंदर अंदर वहाँ से हज़ार पाँच सौ डॉलर आने शुरू हो जाएंगे, मेरा ये गैप कवर, वो भी फ्रीलांसिंग में ही है ना। मैंने आर्टिकल लिखने हैं, आर्टिकल लिखते लिखते मेरे आर्टिकल की व्यूअरशिप इतनी होगी कि मुझे उस पर पैसे मिलेंगे।
ठीक है, अमेज़न पे काम करना है, ये ऑप्शन हो। ऐसे मल्टीपल ऑप्शंस। आपने फाइवर पे अकाउंट बना के कुछ अर्निंग करनी है, करते करते ये ऑप्शंस बढ़ते जाएंगे। आपने गाड़ी खरीद ली, फिर उसको बेच दिया, प्रॉफिट लिया, फिर खरीदी, फिर बेचा, आपने प्लॉट खरीदा, जो जो भी करना है उस तीन लाख को अचीव करने के लिए आप इसमें लिस्ट में डालते जाएं और इनमें से उस उस चीज़ की टाइमलाइन देते जाएं। अगर बुक लिखनी है तो मैंने कितने महीनों में लिखनी है, तीन महीने, छः महीने, एक साल। फिर आपसे हम दो साल दो महीने बाद पूछेंगे कहाँ पहुंचे, शुरू ही नहीं की, इसका मतलब you are behind your goals. YouTube channel बनाना था, चैनल ही नहीं बना, बिहाइंड बन गया, वीडियोस नहीं डाली, वीडियो डाली व्यूअरशिप नहीं आई, व्यूअरशिप आना शुरू कब होगी, प्रमोशन करेंगे, करते करते बढ़ते बढ़ते आप फिर अर्निंग पे जाएंगे। तो ये सारे गोल्स की डेडलाइन आएगी और फिर प्रोग्रेस मेजर हो रही होगी हर महीने। आप वीकली करें, मंथली करें, ईयरली करें, क्वार्टरली करें, आपके ऊपर है। तो जब आपने ये सारे किए तो आप तीन लाख पे आ गए। दूस ये फाइनेंशियल गोल हो गया, ठीक हो गया।
ओके।
दूसरा गोल ऊपर वन के नीचे टू लिखें, वन के नीचे लिस्ट लंबी है ना, टू पे आ जाएगा आपका हेल्थ गोल। अब हेल्थ गोल में हम साबिर साहब को वहां खड़ा कर रहे हैं, मिस करेंगी आप ही, लेकिन इमेजिन के साबिर साहब है। साबिर साहब आपका दो हज़ार तेईस का हेल्थ गोल क्या है, कितने केजी लूज करना है? दस केजी, चौदह केजी, चौदह केजी वेट लूज करना है।
चौदह के जी।
हम सबको कंसीडर कर रहे हैं, सिर्फ मिस को नहीं। चौदह केजी वेट लूज करना है, ठीक है। वेस्ट कितनी कम करनी है वो भी आ गया, वेट आ गया चौदह केजी, वेस्ट आ गई जी पाँच केजी, पाँच एम इंच, ठीक है। और शेप में आना है, मसल बनाने या नहीं बनाने, आप गोल सेट कर सकते हैं।
मसल नहीं करनी, बॉडी बिल्डिंग नहीं करनी,
अब ये करने के लिए जिम, ये जा ये करने के लिए जिम जाना पड़ेगा या डाइट करनी पड़ेगी।
डाइट कर
डाइट करेंगे तो न्यूट्रिशनिस्ट के पास जाएंगे, वो कहेगी पाँच हज़ार मुझे दे दीजिए एक घंटे का, पाँच हज़ार रुपये का इधर वज़न आ गया। फिर जिम जाना है, अगर जिम की फीस यहाँ ऐड हो जाएगी।
नहीं, जिम वैसे कंपनी का फ्री भी है, वो भी आप यूज कर सकते हैं।
फिर अगर आपने आपने नहीं जाना, अगर नहीं जाना, आप कहते हैं यार घर पे ट्रेडमिल हो, मैं मेरी वाइफ दोनों ट्रेडमिल पे वॉक करें, ट्रेडमिल के पैसे यहाँ ऐड हो जाएंगे। फ्रूट रोज़ खाना है हमने क्योंकि हमने बाकी चीज़ें कम की हैं, एनर्जी चाहिए, तो यहाँ ऐड हो जाएगा ग्रॉसरी के अंदर आपका। आपको ड्राई फ्रूट खाने हैं हेल्थ के लिए। हेल्थ से रिलेटेड सारे गोल्स का का ओरिजिन ओरिजिन पॉइंट पैसे है ना, पैसे होंगे तो हेल्दी एक्टिविटी।
हम्म।
आप कहते हैं पार्क के सामने घर लेना है तो उसका रेंट ज़्यादा है, वहाँ जाना पड़ेगा, ठीक है, कम्यूट बढ़ जाएगी, पैसों पे आपके फाइनेंशियल गोल पे असर आएगा। दो चीज़ें हमने कर ली, number one financial, number two health goal. अब हेल्थ गोल में हर एक अपने अपने हेल्थ गोल सेट कर ले, ठीक है। तीसरे नंबर पे लिखिए आप करियर गोल।
करियर गोल में हम बनाएंगे अपना गोल। जैसे आप अभी अपना अपना डेजिग्नेशन यहाँ लिख लेंगे और फिर बोलेंगे कि मैंने बनना क्या है दस साल बाद, पाँच साल बाद, तीन साल बाद, पच्चीस साल बाद, जितना जितना टाइम जिसके पास रह गया है वो डेजिग्नेशन या वो टारगेट डेस्टिनेशन अपनी लिख ले।
यहाँ पे टारगेट, इस पॉइंट ऑफ व्यू से टारगेट कोई बंदा खुद डिसाइड कर ही नहीं रहा होता, ये डिपेंड।
सोच मत
नहीं, लेकिन एटलीस्ट आप गोल तो एम तो कर सकते हैं ना, तभी तो आप वहाँ जाएंगे।
आप आप
मेरा लिख दो।
चलो मैं अपना लिख देती हूँ।
नहीं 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 नहीं, अपना क्यों लिख?
अपना लिखिए, आप लिखिए यूनिट मैनेजर लिखिए, A M, हाँ A M sheeting
अभी मैं हूँ A M sheeting site, ठीक है।
conversion sign लिख दिया था वैसे आपने, मैंने कहा कन्वर्जन साइन लिख रही थी मैं।
site, अच्छा
नहीं नहीं, कन्वर्जन नहीं लिख रही थी मैं, कॉरोगेटर लिख रही थी।
हाँ, अच्छा जी ए एम।
अच्छा, गोल है मेरा एक
अब
प्लान मैनेजर
अच्छी बात।
देखा वो, और हम देख रहे हैं इंशाल्लाह ये दो साल एक साल के अंदर प्लान।
मरियम कदम बढ़ाओ, हम तुम्हारे साथ हैं।
Six years.
नहीं, अभी तो छह माह पहले हमारे प्लान मैनेजर चेंज हुए हैं।
नहीं, वो तो फिर इंशाल्लाह बिजनेस यूनिट हेड बन जाएंगे ना।
सिक्स इयर्स में ना, सिक्स इयर्स में आपका हो गया ना। अब ये बनने के लिए आपको कौन सी स्किल सेट्स चाहिए वो लिस्ट हो जाएंगी।
ये एक तो ये है, ये एम्बा, ये असल में हमारी ना
यूनिट एक ऐड होना ना,
हाँ ठीक है, हाँ ठीक है, तो ये हो गया।
कंपनी खुद कराती है, तो बेसिकली आपने एक जी मैट देना होता है।
इसके अलावा लीडरशिप स्किल्स आपने एनहांस करनी है, अपनी मैनेजेरियल स्किल्स एनहांस करनी है, टेक्निकल स्किल्स एनहांस करनी है।
ऐसे ऐसे ही
तो सारी स्किल्स की लिस्ट बनेगी और आप वो सीखते जाओगे, प्रोमिनेंट होते जाओगे। कंपनी के बाद जिस वक्त opportunity I, if you are ready to grab it, company कहेगी आओ भाई इसको सर, तो
हाँ ऐसे ही।
इससे पहले आपको कन्वर्जिंग मैनेजर भी बनना पड़ेगा।
कन्वर्जन भी, हाँ तो आप इसको ब्रेक डाउन करें ना, आप ब्रेक डाउन करें ना, चाहे पहले ए एम से मैनेजर हो गए, मैनेजर से फिर आगे सीनियर मैनेजर, फिर प्लांट मैनेजर की तरफ छह सालों के ब्रेक डाउन है।
देखिए तीन साल वहाँ लगा देंगे,
आप तीन साल बाद चेक करें कि क्या सही जा रहे हैं,
फिर मैनेजर कन्वर्जन को रिप्लेस करेंगे,
ठीक है,
फिर उसके बाद प्लांट मैनेजर।
कन्वर्जन बनेगी जगह जाओ।
हाँ। सो ये आपका करियर गोल हो गया ना। सो ये सारी चीजें आपने प्लान करनी है।
हाँ ऐसे,
करियर गोल के बाद आपके नेक्स्ट गोल आते हैं, नेक्स्ट गोल आते हैं फैमिली गोल्स। फैमिली गोल्स में आप सब लोग जो मैरिड नहीं है वो कहते हैं जी शादी करनी है, जो मैरिड है कहते हैं जी हमने फैमिली के गोल सेट करने हैं, बच्चों को पढ़ाना है। जैसे आपने फैमिली गोल में अपने बच्चों को पढ़ाना गोल सेट किया, फैमिली गोल में फैमिली को घर लेके देना है, गाड़ी लेके देनी, ये सारे फैमिली गोल की लिस्ट बनाते जाएं, उनके आगे डेडलाइन देते जाएं और उनको प्रोग्रेस मेजर करते जाएं। फिर आपके नेक्स्ट लेवल पे लिखे religious goal. So religious goals में आपका आ गया जी उम्रा, लिखे उम्रा और हज आप लिख सकते हैं।
हाँ ठीक हो गया।
आप इसमें रिलीजियस गोल में क्या लिख सकते हैं, मैंने हिफ्ज़ करना है, ठीक है, मैंने किरत के साथ पढ़ना है, तर्जुमा तफसीर पढ़ना है। रिलीजियस में जो जो आप पांच वक्त की नमाज की पाबंदी करनी है, जो जो आप रिलीजियस गोल सेट करना चाहते हैं करते जाएं और मेजर करते जाएं कौन कौन सा हो गया है। अब होगा क्या, जब आप कहेंगे मैंने उम्रा करना है तो कहां से करेंगे? इन पैसों से।
और हज करना है यहाँ से, और आपने अगर मदरसे में दाखिला लेना है तो फीस यहाँ से, अगर कोई और चीज़ आपने पी एच डी करनी है इस्लामियात में तो भी आपके रिलीजियस गोल यहाँ आ गए। रिलीजियस के बाद आते हैं स्पिरिचुअल गोल्स। स्पिरिचुअल गोल्स में आप कहते हैं कि ठीक है, मैं रिलीजियस ऑब्लिगेशंस को काफ़ी हद तक पूरा कर रहा हूँ, अब मैं थोड़ा प्योरिफिकेशन की तरफ, सोल प्योरिफिकेशन की तरफ जाना चाहता हूँ। मैं इस दुनिया में क्यों आया, मैं अपना मकसद ढूंढना चाहता हूँ, मैं चार रातें सहरा में गुजारना चाहता हूँ, मेडिटेशन सीखना चाहता हूँ, रेखी सीखना चाहता हूँ, मैं जाना चाहता हूँ जाके दाता साहब पे हाज़िरी देना चाहता हूँ, मैं जाके बाबा बुल्ले शाह के मज़ार पे जाना है, मैंने जाना है ईरान, ईरान जाना है मैंने डिफरेंट जगहों पे रिलीजन स्पिरिचुअलिटी के लिए। आप कहते हैं मैं बाबा जी की किताबें पढ़नी है, जो स्पिरिचुअल हमारे कौन थे बाबा बुल्ले शाह, उनकी किताबें पढ़नी है, ये भी स्पिरिचुअल गोल है आपका। तो आप ये लिस्ट बनाते जाएंगे, सेट करते जाएंगे, आगे डेडलाइन देते जाएंगे, कब तक मैंने पढ़नी है, कितनी जल्दी ख़त्म करना है, क्या क्या अचीव करना है, तो वो आपके स्पिरिचुअल गोल। फिर इसके बाद आपके आ जाएंगे social goals. Seven social goals में है दोस्तों के साथ कितना टाइम गुजारना है, नंबर वन, हर सैटरडे को दोस्तों को टाइम देना है, पार्टी करनी है, खाना खाना है बाहर जाके, या हमने सोसाइटी के लिए कुछ करना है, रोटरी क्लब ज्वाइन करना है, लॉयंस क्लब ज्वाइन करना है, हमने अपनी कोई आपकी कंपनी में ऐसी सोसाइटी बनी हुई हो जिसमें आप पैसे कलेक्ट करके कोई बच्चों के स्कूल में बस्ते किताबें देते हो, कहीं आप जाके सर्दियों में गर्म कपड़े डोनेट करते हो, कहीं आप कह लें कि हर सैटरडे को मैंने मैकडॉनल्ड या के एफ सी जाना है, दस हज़ार रुपये का फूड वहाँ से पैक करके डिग्गी में रखना है, और किसी ऐसे दूर दराज इलाके में जहाँ खाना मुयस्सर नहीं है लोगों को, वहाँ जाके उनको खाना सर्व करना है और उनके साथ टाइम स्पेंड करना है। ये सोशल गोल हो गया आपके। फिर इसके बाद आपके आते हैं लेजर गोल्स, जो इन्होंने कहा दुबई का ट्रिप करना है, आपने कहा मालदीव जाना है, नारान कागान जाना है आपने। लेजर में आपके फ्रेंड्स के साथ गोल्स भी हो सकते हैं जिसमें कोई काम नहीं करना। आप कहते हैं मैंने सिर्फ सोना है सैटरडे संडे, ये भी लेजर गोल है, मैं कोई काम नहीं करूंगा संडे को, ठीक है। तो फिर आपके इसके कोई भी इतना ही लिखा, फिर यहाँ नाइन के बाद लिख दीजिए पर्सनल डेवलपमेंट गोल्स। ने कहा मैंने एक साल में छह किताबें पढ़नी है, ये मेरा गोल है। कौन सी, फिर नाम लिखें आगे, तय कर लें, जाके खरीद लें, शुरू कर लें। अब छह किताबें दो महीने में एक किताब है, दो महीने में एक ख़त्म हुई, लिखें यस यस यस, छः बारह किताब, छः किताबें एक साल में हो गई, ठीक, आपका गोल अचीव हो गया। ये के पी आईज बन गए ना आपके पर्सनल। तो जब आप इस तरह गोल अपने बनाएंगे तो आप अपनी लाइफ डिजाइन कर रहे होंगे। इनमें कोई नहीं कह रहा आपको कि भाई आप ये कर लो ये कर लो, कौन कह रहा है? आप खुद बैठ के अपने लिए अगला साल डिजाइन कर रहे हो। अपने बच्चों को ये सिखा दें कैसे अपने गोल डिजाइन करें, हर एक कैटेगरी में, रिलीजन को भी टाइम दे रहे हैं, फैमिली को भी, सोशल भी, पर्सनल भी, करियर भी, फाइनेंशियल भी। आप में से कोई शख्स चाहे तो उठा के रिलीजियस गोल को ऊपर ले जाए टॉप पे, जी मेरे लिए ये प्रायोरिटी है, मुझे नहीं पैसे चाहिए उम्रा करने के लिए, लेकिन मैं नमाज पढ़ूंगा सबसे नंबर वन, तहज्जुद पढ़ूंगा, रोज़े रखूंगा, ये टॉप प्रायोरिटी है, मुझे इसके लिए पैसे नहीं चाहिए, तो वो ले जाए। ये ये तरतीब खुद सेट करें, ये मेरी तरतीब को फॉलो ना करें। मैंने एक रफ तरतीब दी है समझाने के लिए किस गोल का क्या इम्पैक्ट आ सकता है आपके लिए। हो सकता है इसमें से करियर गोल ज़ीरो, ईदी का करियर गोल क्या है, उसका सोशल गोल, उसका करियर गोल भी है, रिलीजियस गोल भी है, स्पिरिचुअल गोल भी है, फाइनेंशियल गोल भी है, उसका कोई गोल नहीं है। और तो आप कौन सी ज़िंदगी गुजार रहे हैं, मैं कौन, हमें अपनी ज़िंदगी के हिसाब से गोल बनाने हैं। लेकिन कैटेगराइज करने से हमें पता चल जाएगा हम अपनी लाइफ के किस पहलू में कितना टाइम दे रहे हैं, कितनी तवज्जो दे रहे हैं, कितना सीरियस हैं और अचीव क्या किया है। जनरल गोल बनाएंगे, हम कह रहे हैं मैंने घर बनाना है, ये फैमिली गोल है, करियर गोल तो है ही नहीं, फिर हमारा फाइनेंशियल गोल तो है ही नहीं, रिलीजियस गोल तो है ही नहीं। दिल में है, दिमाग में है कि ये ये काम करने हैं मैंने, हो ही नहीं रहे। क्यों? पेपर पे नहीं लाए। पेपर पे क्यों नहीं लाए? लाएंगे तो डेडलाइन देनी पड़ेगी, उसको गेज करना पड़ेगा। हर दूसरे महीने बैठ के हम कहेंगे आज क्या खोया क्या पाया पता करो। ये शीट पूरी बनाते हैं हम एक्सेल में, वन ऑन वन लोग आते हैं हमारे पास कोचिंग के लिए, उनसे बनवाते हैं, उनके गोल लिखवा के फिर उनके आगे टारगेट लाइंस, और फिर हर महीने वो हमें उस शीट को अपडेट करके भेजते हैं। फिर वो जूम मीटिंग में वो ना आए ऑफिस, उनके साथ हम उसको डिस्कस करते हैं क्या अचीव कर लिया, क्या नहीं किया, कैसे करोगे, कौन सी और स्किल सीखो, किस डायरेक्शन में जाना है। आपके लिए ये फ्री हमने एक पोर्शन डिस्कस किया है। अगर आप करेंगे, मिस आ जाए बैठे तशरीफ रखें, अगर आप करेंगे तो आपकी लाइफ ही बेहतर होगी ना।